गंगा किनारे बसे शहरों फर्रुखाबाद,कन्नौज आदि के अपने सफर में आज हम बिठूर में गंगा किनारे बने ऐतिहासिक व आकर्षक पत्थर घाट की बात करेंगे। वैसे गंगा किनारे बसे शहरों व गांवों में घाटों का भारत की स्वतंत्रता से गहरा संबंध रहा है। यहाँ बने आश्रम क्रांतिकारियों की शरण स्थली रहे हैं। समय समय पर भिन्न भिन्न राजाओं ने बिठूर में कुल बावन घाट बनवाए थे। इन्हीं में से एक था पत्थर घाट। इसे अवध नवाब गाजीउद्दीन हैदर के मंत्री राजा टिकैत राय ने साल 1814 में बनवाया था। इसकी एक अनूठी कहानी है। साल 1814 में टिकैत राय ने हाथी खरीदने के बहाने बिठूर में घाट बनवाया। घाट बन जाने पर टिकैत राय नवाब गाजीउद्दीन हैदर को हाथी पर बैठाकर गंगा के उस पार ले गया और कहा, हुजूर सामने ये है हाथी। नवाब घाट के सौंदर्य को देखकर बहुत खुश हुआ। नवाब ने ऐसा ही एक घाट बनारस में बनवाया, लेकिन वह काफी छोटा था। इस घाट के ऊपर महादेव का एक भव्य मंदिर है। इसे टिकैत शिव मंदिर व बारादरी के नाम से जाना जाता है। इस महाकालेश्वर मंदिर में शिवलिंग पत्थर, कसौटी पत्थर से निर्मित है। तीर्थ यात्रियों के ठहरने के लिए यहाँ गंगा आश्रम के नाम से एक बारादरी का भी निर्माण कराया गया था। लाल बलुए पत्थरों से निर्मित प्राचीन शिव मंदिर भारतीय वास्तुकला का एक अच्छा उदाहरण है। मंदिर के बाहर पत्थर का एक त्रिशूल है, जिस पर बीजक भाषा में मंदिर के निर्माण से जुड़ी जानकारी को उकेरा गया है। घाट के सौंदर्य के चलते यहाँ फिल्मों और टीवी सीरियलों की शूटिंग होती रहती है।